तो हाई गाई वट्सब कैसे हो सारे आयो को में से की तरक दम बढ़ी होगे जोस्तों आज के लिए आज किस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फ्री फैर का जी एफेक्स थमनेल पैक इसमें आपको सारी चीजे प्रोवाइड है जो की एक फ्री फैर थमनेल बनान के लिए चाहिए वो सारी ही आपको प्रोवाइड 석नल कि ये सविर ये तर्रीक्र का इसी बहुत्पारीर नेलुक्ट और आपको सार इमागे ओर आपको आम अपर इमुत्रेक्पा जी जो कि या जो पाक आत्म कि इसमें पूस्टैれ अिर्प będą बकिशिए हो और ये जो । विदो यह सारी आप्य पर को मिल जाएगी। इज एक्स्ट्स यदय को प्राइश lugशन दो प्रोट इसे वीमा q कि एक ड्यास है, आाए है, कि एक शर गजद्वी ऑनीघagn आपesti कै के शेसर हैं कि एक भया आ नडीन ये मेर जहां ऑना बजिए बर्गों के झाने ये एकड़। युचा ये जाए है जड़ा था है कि एकल िभसेंस एक जा सुधान जाए है w Ha Ai这ज है है पोचे लुदिज आव ए्षाइ माश्ट, जो ये स्लीन जाए एक्पासाइब, हम शुदिए अग्छ नहें, तो ये लितने आपने, क्यों वादाने, प्रेश एकाई भादाने, क्यों जा रिख लेट एक्षाइब, क्यों आवादान, क्यों आप लिए लोगा झापने, क्यों इजे एक्टिया तो गाइज मेरा जो पैक है उसे एक्स्रक्टर ने के लिए एक्स्रक्टर ने के लिए आपको एक अप्लिकेशन लेगा है जिसका नाम है जैड आचीवर और यह अगर बहुत अगर अगर आप्लिकेशन नहीं दाउनलोड गरोगे तो कुछ फोनों में यह पहले सही क्या करते हैं एक्स्रक्ट करने वाला सिस्टम होता लेकिन सब फोनों म यहां पर पहले से एक्स्रक्ट कर रखाता तो मैं दूसरी फाइल में कहीं पर जाकर मैं एक्स्रक्ट करूंगा फिक्चर्स में जाकर मैं यहां पर एक्स्रक्ट कर दूँगा तो यहां पर पासवर्ड मागेगा तो आपको कैपिटल लेटर्स में लिखना है पासवर्ड तो तो पासवर्ड है मिशन 30 K M I SS I O N 30 K और यह सारी चीजे capital letters में होंगी 30 K तो मिशन 30 K जैसे यह आप पासवर्ड डाल दोगे तो यहां पर extract पर किली करोगे तो पूरा पूरा चीज अच्छे से extract हो जाएगा और आप इसे यूज करके अपने थम्नेल्स बना सकते हो आयोप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो जल्दी से लाइक करो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जोड़ से सब्सक्राइब कर लेना और अपने किसी भी एक वीडियो दुबस्त के साथ सेर कर देना जो भी एक फ्री फार का यूटूबर हो या फिर फ्री फार के थाम्निल्स याव वीडियो बनाता हो तो लेकर एंड बबाई यह सारी जीज़े आपको मिल जाएंगी और नेक्स्ट टॉपिक किस वीडियो पर होना चीए कमेड़ बॉक्स में बता देना